और वहीं दूरदर्शन पर बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए क्रैश कोर्स का संचालन किया जा रहा है। और वहीं आपको बता दें कि कोरोना काल में शिक्षण संस्थानों के बंद होने के आदेश के बाद सरकार की ओर से छात्रों की पढ़ाई जारी रखने के लिए कई कदम उठाए जा रहे हैं। और इसी कड़ी में बिहार शिक्षा परियोजना की ओर से दूरदर्शन के माध्यम से बोर्ड परीक्षार्थियों के लिए क्रैश कोर्स कराया जा रहा है। और निर्धारित समय पर दूरदर्शन पर मैट्रिक इंटर के परीक्षार्थियों को विशेषज्ञों द्वारा जानकारियां दी जाएंगी। इसके अलावा आपको बता दें कि मेरा दूरदर्शन मेरा विद्यालय कार्यक्रम के तहत बच्चों को दूरदर्शन के माध्यम से पढ़ाने का निर्णय लिया गया और दूरदर्शन पर सुबह नौ बजे से कार्यक्रम की शुरुआत होगी और सुबह नौ से दस बजे तक कक्षा छठी से लेकर आठवीं तक के बच्चों को क्लास दी जाएगी, जबकि दस से ग्यारह बजे तक नौवीं और दसवीं के बच्चों की पढ़ाई होगी और वहीं ग्यारह से बारह बजे तक ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चों को पढ़ाया जाएगा। और सरकारी और निजी शिक्षण संस्थानों में ऑनलाइन शिक्षण को बढ़ावा दिया जा रहा है। और दूरदर्शन के अलावा स्कूली शिक्षा से जुड़े हुए कई ऐप जारी करते हुए छात्रों की पढ़ाई सुनिश्चित भी कराई जा रही है। और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से आयोजित मैट्रिक और इंटर की परीक्षा की तैयारियों में जुटे परीक्षार्थी सेल्फ स्टडी के भरोसे ही हैं, क्योंकि कोरोना काल में शिक्षण व्यवस्था बेपटरी ही रही है और स्कूलों में छात्रों का सिलेबस तक नहीं पूरा हो पाया और सरकारी और निजी स्कूल कॉलेजों में अध्ययनरत मैट्रिक और इंटर के छात्र कोचिंग संस्थानों और ऑनलाइन पढ़ाई के जरिए ही अपना सिलेबस पूरा करने में जुटे हैं। और कोरोना की वजह से परीक्षा की तैयारियों में जुटे छात्रों को कई परेशानियों का भी सामना करना पड़ रहा है। और वहीं बिहार विधान परिषद की 24 सीटों पर होने वाले चुनाव को लेकर महागठबंधन ने अब तक स्थिति स्पष्ट नहीं की है। और वहीं आरजेडी ने कहा है कि वो तो दूसरे राज्यों में कांग्रेस से सीट मांगने नहीं जाती। और पार्टी के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा है कि कांग्रेस को समझना चाहिए कि विधानसभा चुनाव 2020 में क्या हुआ और उसके बाद उपचुनाव में क्या हुआ। और वहीं विधान परिषद चुनाव को लेकर आरजेडी के बयान के बाद अब कांग्रेस को लालू प्रसाद का ही सहारा रह गया है। और कांग्रेस विधायक दल के नेता अजय शर्मा ने कहा है कि हम हम महागठबंधन में सीटों के बंटवारे के लिए जल्द ही दिल्ली जाएंगे और वहां कांग्रेस आलाकमान सहित आरजेडी नेता लालू प्रसाद से भी मुलाकात करेंगे और लालू के साथ बैठकर ये तय किया जाएगा कि 24 में से कितनी सीटों पर आरजेडी, कांग्रेस और लेफ्ट पार्टियां चुनाव लड़ेंगी। और इसके अलावा आपको बता दें कि कांग्रेस सात सीटों की मांग कर रही और आरजेडी उस पर कोई जवाब नहीं दे रही और कांग्रेस चार पर भी मान सकती है, लेकिन आरजेडी ने यह भी स्पष्ट नहीं किया कि चार सीट भी कांग्रेस को दी जाए या नहीं। और ऐसी स्थिति में कांग्रेस को लालू प्रसाद का ही भरोसा रह गया है। और तिवारी ने कहा कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव चाहते हैं कि 24 में से 24 सीटों पर एनडीए को हराया जाए, इसलिए आरजेडी इन सभी 24 सीटों पर तैयारी कर रहा है। और विधान परिषद चुनाव को लेकर जब महागठबंधन का स्वरूप तय हो जाएगा, तब मजबूत उम्मीदवारों को आरजेडी मदद करेगी। बिहार के नगर पंचायतों, प्रखंडों और पंचायत शिक्षकों के लिए वेतन मद में नौ दशमलव चौदह अरब डॉलर जारी किया गया और शिक्षा विभाग ने ये राशि छियासठ हजार एक सौ चार नियोजित शिक्षकों के लिए जारी की है। ये वैसे शिक्षक हैं जो प्राइमरी कक्षाओं में पढ़ाते हैं और वहीं जानकारी है कि इस राशि से जनवरी, फरवरी और मार्च का वेतन जारी किया जाएगा और करीब ढाई लाख से अधिक शिक्षकों के वेतन के लिए राशि समग्र शिक्षा अभियान के तहत जल्द जारी की जाएगी। और इसके अलावा आपको बता दें कि राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में नियोजित शिक्षकों की कुल संख्या तीन लाख तेईस हजार है और वहीं जारी की गई राशि स्थापना मद से जुड़ी है और इस राशि के तहत नगर निगम क्षेत्र के नियोजित शिक्षकों के लिए चौवन करोड़, नगर परिषद के शिक्षकों के लिए चौहत्तर करोड़ और नगर पंचायतों के शिक्षकों के लिए अब एक अरब रुपए से अधिक की राशि जारी की गई है। और इसी तरह प्रखंडों और पंचायतों के तहत राशि जारी की गई और पटना, भागलपुर, दरभंगा, गया, मुंगेर, मुजफ्फरपुर, नालंदा और पूर्णिया नगर निगम के एक हजार दो सौ उनचालीस विशेष शिक्षकों के समेकित भुगतान के लिए अलग-अलग कुल 18 करोड़ से ज़्यादा की राशि जारी की गई और वहीं वेतन राशि का किसी अन्य मद में उपयोग नहीं किया जा सकता है।